Hare Krishna, welcome you all in the class. आज की क्लास में आप सभी वैष्णव का बहुत बहुत स्वागत है अनुगत में। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। नमो ओम विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते लोकनाथ स्वामी महाराज इति नामने। नमो ओम विष्णु पादाय कृष्ण वैष्णाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी इति नामने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशे। प्रेम से कहो जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर शिव सती गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हम देख रहे हैं twenty-six qualities of Vaishnava. ये बुक हम पढ़ रहे थे, उसमें हम देख रहे थे कि जो वैष्णव का जो व्यवहार होता है वो डिफरेंट रिलेशनशिप में कैसा होना चाहिए। तो हमने देखा कि जो श्रद्धा के अनुसार जो होता है वो जो <clears throat> भक्त होते हैं उनको तीन कैटेगरी में रखते हैं। तो सबके साथ एक व्यवहार नहीं करना चाहिए, जो जिस पद के अनुसार है उस पद के अनुसार उससे व्यवहार करना चाहिए। तो कनिष्ठ, मध्यम और उत्तम। तो हमने देखा कि एटलीस्ट भक्त को जो मध्यम अधिकारी होना ही चाहिए, तभी उसको निष्ठा, निष्ठावान भक्त बोला जाता है, है ना। तो फिर हमने देखा था कि जो निष्ठावान जो भक्त होते हैं वो जो क्या करते हैं, वो कुछ कार्य ऐसे करते हैं जो कि कनिष्ठ अधिकारी से अलग होते हैं, है ना। तो वो क्या कार्य होते हैं, तो हमने देखा था कि वो जो है वो भगवान को supreme personality of Godhead समझते हैं, लेकिन साथ साथ वो भा-, गुरु को भी प्रतिनिधि के रूप में स्वीकार करते हैं और भगवान के ही रूप में उनकी पूजा करते हैं। फिर वो देखा था हमने कि वो दस नाम अपराध के बिना हो चैंटिंग करते हैं और वो डीटीज वर्शिप में भी इन्वॉल्व रहते हैं। तो इन क्रियाओं के द्वारा क्या होते हैं, वो मध्यम अधिकारी होते हैं। इसके कारण वो क्या करते हैं, वो भगवान की तो भक्ति करते हैं लेकिन अन्य भक्तों के साथ भी वो रिलेशन रखते हैं, क्योंकि वो सभी भगवान के भक्त हैं, इसलिए वो सबसे रिलेशन मेंटेन करते हैं। लेकिन ईर्ष्यालु भक्तों से थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके रखते हैं। और <clears throat> जो अबोध जनता है, जिनको नॉलेज नहीं है, अज्ञान है, उनको क्या करते हैं, दयावश प्रचार करते हैं। तो ये मध्यम अधिकारी जो है ये कुछ कार्य करते हैं। आइए देखते हैं, हम लोग ने उसमें स्पिरिचुअल मास्टर का हमने डिस्कस किया था, तो उसमें हमने देखा था संसार दावल आई थिंक हमने किया था, जो अष्टक है हमने गुरु अष्टक उसको डिस-, डिस्कस किया था कि मध्यम अधिकारी गुरु को किस रूप में देखता है और कैसे रिलेशन मेंटेन करता है। तो ये तीनों एस्पेक्ट कंप्लीट हो गए कि होली नेम और डीटी वर्शिप कंप्लीट हो गए। अब वो अन्य जो अबोध लोग हैं उनके साथ कैसा रिलेशन रखता है वो हम देखते हैं। आइए <clears throat> अस-, तो हमने देखे मध-, मध्यम अधिकारी जो है senior friend to all devotees and serving more advance devotees, friendship with equal devotees and giving mercies to less advance devotee.
ये उसका भाव होता है। प्रहलाद महाराज ने ये बताया है, शिक्षा भी दी है कि अ सीनियर जो जो अपने से बड़े होते हैं, उत्तम अधिकारी जो भक्त होते हैं, तो मध्यम अधिकारी जो होता है वो उनके साथ कैसा behavior करता है? A sincere friend to all the devotees of the Lord, ठीक है ना, तो वो सबका मित्र होता है। तो आज हम दे, ये देखेंगे, इसके बाद हम देखेंगे serving more advance devotees, then friendship with equal devotees, giving mercy to less advanced devotees, ठीक है। तो ये जो चार पॉइंट है ये मध्यम अधिकारी करता है। इसका हिंदी में है कि वो जो है वो बहुत ही सिंसियर का मतलब होता है हिंदी में गंभीर, गंभीरता से सभी जो भक्त हैं उनका मित्र होता है। और वो जो एडवांस devotee होते हैं, उत्तम अधिकारी जो भक्त होते हैं, उनको वो सेवा करता है। और जो उसके समान होते हैं उनके साथ वो फ्रेंडशिप यानी मित्रवत व्यवहार करता है। और जो उनसे छोटे होते हैं उनके साथ वो क्या करता है, मर्सी, कृपा, उन पर कृपा करता है। ये जो है मेन जो है फंक्शन है। तो आज हम देखेंगे कि a sincere friend to all devotees of the Lord. Yes, कोई रीड करेगा?
A sincere friend to all the devotees of the Lord. The devotees of Krishna are friends. Lord Krishna says in Bhagavad Gita 10.9, The thoughts of my pure devotees dwell in me. Their lives are fully devoted to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. The Shastras strongly advise associating with like-minded devotees and strongly warn against association with non-devotees.
हम्म, तो यहाँ पे बता रहे हैं नाइन टेन पॉइंट नाइन। किसी को श्लोक याद है? मच्चित्ता मतगत प्राणा बोधयन्तः परस्परम कथयन्तश्च मा नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च। तो इसमें जो बताते हैं कि जो मेरे भक्त होते हैं वो क्या करते हैं, सदैव मेरा चिंतन करते हैं, है ना। मत चित्ता मत गत प्राणा बोधयन्तः परस्परम। उनका जो हमेशा जो चित्त होता है, मन जो होता है, वो मेरे चिंतन में, गुणान वर्णन में, हरि कथा में, इसमें ही वो रमता है, है? और वो पूरी प्रेममयी, प्रेम युक्त मेरी सेवा करते हैं। और फिर वो क्या करते हैं, जब वो सेवा करते हैं तो उनसे जो प्राप्त जो इनको इनलाइटमेंट है, उनको जो कुछ अनुभव प्राप्त हुए, वो एक दूसरे से शेयर करते हैं और इस तरह से वार्तालाप करते हुए बहुत संतोष का अनुभव करते हैं। हैं? तुष्यन्ति च रमन्ति च। उनको रमण कहाँ मिलता है, उनको सेटिस्फेक्शन कहाँ मिलता है? When they discuss about Lord Krishna.
और शास्त्र, the, the shastra strongly advise association with like minded devotees. इस तरह के भक्तों के साथ Association करने के लिए हमारे जो सारे जो शास्त्र हैं वो बताते हैं। और क्या कहते हैं कि कृपया करके अगर आप एक तरफ Association कर रहे थे दूसरी तरफ असत्संग मत करिए, है ना। तो असत्संग को हमें रोक थोड़ा कम करना है और हमें सत्संग को आगे बढ़ाना है। तो इस तरह से जो भ-, जो होता है वो मध्यम अधिकारी ऐसा करता है धीरे धीरे। क्योंकि आप देखिए कोई भी सिद्धांत आप पढ़ते हैं, है ना, आपने कोई भी सिद्धांत पढ़ा कि हमें ऐसा करना चाहिए, तो जब आप करने चलते हैं तो आप देखते हैं कि कोई भी आपको सपोर्ट नहीं करेगा, है ना। क्यों? क्योंकि लोगों में अज्ञानता है। इसलिए जो prabhupada अब हमारे, हमसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हम लीडर बने, हम ब्राह्मण बने, हम जो लोगों को एक वे शो करें, है ना, और इस तरह से अपने जीवन को लाइट करें, हेडलाइट करें, ऐसे रखें अपने जीवन को आदर्श के रूप में कि बाकी लोग हमसे फॉलो करें, उन चीजों को फिर वो फॉलो। तो इस तरह से जो हाँ iskcon के जो devotees होते हैं वो क्या करते हैं, ब्राह्मण होते हैं, लोगों को लाइट दिखाते हैं, ऐसा होता है। तो उन, उनके लिए बहुत चैलेंजेस होंगे क्योंकि लोगों को अज्ञानता है, उनको तो पता ही नहीं है इसके बारे में, इसलिए वो उन, उन बिहेवियर्स को नहीं समझ पाएंगे। तो हमें उनके स्तर तक नहीं उतरना है, हमें अपने स्तर पे बने रखकर इसको ठीक से फॉलो करते रहना है और फिर हम इस तरह से लोगों को प्रीच कर सकते हैं। यस, नेक्स्ट। यस, कोई रीड करना चाहेगा? <coughs>
Srila Prabhupada writes in Chaitanya Charitamrita purport, Srila Krishnadas Kaviraj sets the example by offering obeisances to all the preacher devotees of Lord Chaitanya without distinguishing as to higher and lower. I offer my obeisance to all the dear devotees of Sri Chaitanya Mahaprabhu, the external and the eternal tree of love of Godhead. I offer my respects to all the branches of the tree, the devotees of the Lord who distribute the fruit of love of Krishna.
ये मध्यम अधिकारी का मूड होता है। क्या होता है कि वो सेट एन एग्जाम्पल। अब देखिए रघुनाथ दास गोस्वामी मंदिर में कौन सा फाइनेंस मिनिस्टर बने हुए थे, या हमको ये चीज मिलेगी तो भी हम काम करेंगे। उन्होंने एक सिंपल सी चीज जो है शुरू की, वो है दंडवत प्रणाम करना। उसको ही उन्होंने टारगेट किया और वो जो है हर किसी को इस तरह से प्रणाम करते थे, मनसा वाचा कर्मण, है ना। तो वो एक सेट किया उन्होंने एग्जाम्पल कि एक दिन में वो एक हजार से भी ज्यादा दंडवत प्रणाम किया करते थे। गिरिराज जी की परिक्रमा करते थे तो दंडवत प्रणाम किया करते थे।
तो be simple, took any anything, आप कुछ भी ले सकते हैं और उसको दृढ़ता से पालन कीजिए। तो क्या करते हैं जो मध्यम अधिकारी होते हैं, ऐसा नहीं कि उनको एक पोजीशन मिलेगी, उनको एक सिचुएशन मिलेगी, मंदिर में कुछ रिकॉग्निशन मिलेगा, then he he go to work, या उनको गुरु महाराज बोलेंगे तुम ये सेवा करो तब करते हैं, ऐसा नहीं। वो देखते हैं कि वो क्या कर सकते हैं, वो किसी भी विधा को ले लेते हैं और उस विधा को बहुत सिंसियरली अनुकूल भाव से पालन करते हैं। सिंपल है, है ना। इसी तरह से जो चैतन्य महाप्रभु हैं वो बार बार बोलते हैं कि हम केवल जो आसपास Vaishnava है नहीं, बल्कि सारे जो हमारे जो वृक्ष हैं जिनको भगवान ने लगाया है, उनके जो जितने भी ब्रांचेस हैं और भी ट्रीज हैं, उन सब जो भी कृष्ण को डिस्ट्रीब्यूट करने में, उनका फल को डिस्ट्रीब्यूट करने में हेल्प कर रहे हैं, वो उनको सबको दंडवत प्रणाम या रिस्पेक्ट देते हैं, चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो। तो दिस इज द मध्यम अधिकारी मोड, इसको कहते हैं समदृष्टि। Yes, personalist devotee of the Lord. अच्छा, the personalist devotee glorify the supreme person with transcendental chanting and hearing, and they take pleasure in the company of other personalities devotee of the Lord. तो जो भगवान के जो भक्त होते हैं वो क्या करते हैं, वो मच्चित्ता मतगत प्राणा बोधयंत परस्पर, खुद भी वो रेलिश करते हैं और फिर वो ऐसे devotee को भी रेलिश करते हैं जो भगवान के बारे में बताते हैं। उनको बहुत प्लेजर फील होता है ऐसी कंपनीज में, है ना, भक्तों के संग में। तो srila prabhupada ने श्रीमद् भागवतम 1.19.16 के परपोर्ट में लिखा है, a pure devotee does not desire the company of the personality as great as Brahmana, but he prefer the association of a petty living being provided he is a devotee of the Lord. प्रचार में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं, राइट? वो प्रचार में बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं rather than taking any position. तो भक्त जो होते हैं वो बहुत ही हम्बल होते हैं और वो सबसे ज्यादा मध्यम अधिकारी जो होता है उसका सबसे बड़ा जो एक होता है कि वो एक तो थोड़ा सा समदृष्टि होता है, वो भगवान में और बाकी जीवों में समझता है कि वो भी अंश है, तो उनके प्रति भी वो दया भाव रखता है, इसलिए वो प्रचार करता है और प्रचार में उसको जो भी डिफिकल्टी आती है वो उनको झेलता है। यहाँ पे जो पिक्चर लगी हुई है जो srila prabhupada के मूवमेंट में है ये लोग और प्रचार कर रहे हैं, जरा आप इनकी दशा देखिए, केवल they are so happy, right? इनके फेस पर आप देखिए एक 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 सेवा का भाव है और कोई किसी से मतलब नहीं है, सब अपने अपने कृष्ण में लगे हुए, हरि नाम, उनको चैंटिंग में आनंद आ रहा है, है ना। उन्होंने कैसे कपड़े पहने हैं, साड़ी ऊंची है नीची है, कलरफुल है या नहीं, चप्पल पहना हुआ है सिंपल, है ना, साड़ी का कलर अलग है, ब्लाउज का कलर अलग है, धोती का कलर अलग है, है ना।
लेकिन उनको इस बात की चिंता नहीं है, बट they are happy. आप उनके फेस देखिए, क्यों हैप्पी है? क्योंकि ये कृष्णमयी हो चुके हैं, है ना। उनके अंदर समदृष्टि निकल गई है और वो प्रचार कर रहे हैं, और जो सीख रहे हैं वो उनको प्रचार कर रहे हैं। ऐसे होते हैं मध्यम अधिकारी, है ना। यस, कोई पढ़ना चाहेगा?
Once Lord Chaitanya was viewing the deity of Lord Jagannath, an Orish, an Orisian, uh, Orish, Orisan, no?
वुमन।
Odishan, Odishan woman suddenly climbed the, the Garuda and placed her foot on Mahaprabhu's shoulder. When the devotee of Mahaprabhu saw that, they were aghast. Vyakul and his and his personal servant Govind even got her down. Mahaprabhu chastised Govinda, Oh, Adivasya, uncivilized man, do not stop her to climb the Garud Stambh. Let her see Lord Jagannath to her satisfaction. Further, Mahaprabhu says, Lord Jagannath has not bestowed so much eagerness upon me. By this example, Mahaprabhu showed that even the most exalted personality may improve himself by sincere devotion of the lowest of the Vaishnavas.
देखिए यहाँ पे एक वेग का वर्णन है, एक आवेश का वर्णन है। जब हम भगवत भक्ति करते हैं तो भगवान के प्रति या किसी चीज के प्रति, मंदिर जाने के प्रति इतना आवेश रहता है कि रास्ते में या किसी भी सिचुएशन में क्या हो रहा है ये पता नहीं चलता। और ये आवेश कोई साधारण नहीं होता। जब भगवान से प्रेम होता है या हम भी भौतिक जगत में बहुत किसी से प्रेम करते तो ये आवेश देखने को मिलता है कि हमें बाकी कुछ दिखाई देता है, बट वही लक्ष्य दिखाई देता है। तो ये आवेश होना चाहिए, जैसा चैतन्य महाप्रभु कहते हैं। तो एक बहुत सुंदर घटना है, आप जानते हैं कि चैतन्य महाप्रभु थे, खड़े थे गरुड़ स्तंभ के पास, है ना, और एक बूढ़ी आदिवासी लेडी आई और उसको कुछ दिखाई देता, उसको लोग दर्शन नहीं करने देते। और उसने सोचा, क्योंकि आदिवासी थी, कहीं भी चढ़ जाती थी पेड़ पौधे पर आराम से, तो बूढ़ी थी लेकिन फिर भी वो चैतन्य महाप्रभु के शरीर पर चढ़ गई। उनको पता, इतना रियलाइजेशन नहीं हो रहा था कि वो किसी के शरीर पर चढ़ रही हैं। उनको केवल ये था कि मुझे भगवान के दर्शन हो जाए, मुझे जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा के दर्शन हो जाए। और उन्होंने जब चैतन्य महाप्रभु के ऊपर चढ़ के, कंधे पर चढ़ के दर्शन भी कर लिया। और तो सब लोग कह रहे, अरे तो ये क्या कर रहे हो तुम, तुमको पता है सन्यासी के ऊपर चढ़ गया, ये है वो है, उसको लोग बोलने लगे। लेकिन चैतन्य महाप्रभु ने कहा कि इसके अंदर जो ईगरनेस आप समझ रहे हैं, कोई भी एक बाह्य चेतना में अगर होगा तो ऐसे कार्य करेगा? अगर मैं आप लोगों से पूछूं, आप लोगों के अंदर ऐसी ईगरनेस है, है ना? अगर सुबह मित्र मालो जा रहे हैं और उनको दिखाई दिए कि यमुना, यमुना माता जी <laughs> दंडवत प्रणाम कर रही हैं और सुबल मित्र जी उनके खोपड़े के ऊपर चढ़ के दर्शन कर रहे हैं क्योंकि नीचे से दिखाई नहीं दे रहा है, कर पाएंगे सुबल मित्र प्रभु?
यमुना माता जी बिटिया के बराबर है आपकी, मान लो दंडवत बेचारी प्रणाम कर रही है लड़की, दिखाइए ना दे, उसके बाद चढ़ के हम देखने लगे। कर पाएंगे ऐसा? हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारे अंदर वो आवेश नहीं है, है ना। हम अच्छा और बुरा सोचते हैं, इसको कहते हैं लोक मर्यादा, है ना। जो भगवान से प्रेम करते हैं उनके अंदर लोक मर्यादा नहीं रहती है। ये सब आवरण है, लज्जा भी एक आवरण है। ये लोक मर्यादा ऐसा ही होना चाहिए। भक्त कभी लोक मर्यादा नहीं देखते, जहां से उनको भगवान की भक्ति मिलती है उसको स्वीकार करते हैं। आप समझते हैं? इसलिए वो भक्त लोग एकदम एक आइडियल नहीं होते हैं कि ऐसे ही भक्ति होती है, इस सिचुएशन में ही भक्ति होती है। नहीं, अगर असुर कुल में प्रहलाद जन्म ले सकते हैं, हैं? असुर कुल में प्रहलाद जन्म ले सकते हैं और किसी भक्त के घर असुर जन्म ले सकते हैं, तो वो देखते हैं कि कौन सी सिचुएशन में भक्ति हो रही है, तो वो देवता के कुल में नहीं जाते हैं, वो असुर कुल में प्रहलाद के साथ भक्ति करते हैं। इसको आवेश कहते हैं, है ना। लोकाचार दिखाई नहीं देना तो साधारण घटना है, लेकिन ये बहुत बड़ी घटना है। उस आदिवासी स्त्री के बारे में जरा सोचिए कि उसको जो जगन्नाथ जी से मिलने का वेग होगा वो कितना ज्यादा होगा, क्योंकि हर साधारण व्यक्ति जो है सन्यासियों की कदर करता है, इसकी शिक्षा की जरूरत नहीं है, चाहे आदिवासी हो चाहे कहीं कहीं भी रहता है, अगर कोई सन्यासी है तो उसके प्रति आदर भाव रहता है। और चैतन्य महाप्रभु उस समय सन्यास सिचुएशन में थे, लेकिन उस आदिवासी स्त्री को दिखाई नहीं दिया, उसे सिर्फ जगन्नाथ जी दिखाई दे रहे थे, उसको भगवान के दर्शन करने थे। That's all. न जाने कहाँ से पैदल लोग कितने दिनों से चलती हुई भूखी प्यासी आ रही होगी, उसको पता नहीं चल रहा होगा। That's called आवेश। इतनी ईगरनेस तो चैतन्य महाप्रभु कहते हैं इसके अंदर जो ये ईगरनेस है यही लौल्यम होना चाहिए भगवान की भक्ति। जब कोई भगवान की भक्ति करता है तो उसके जीवन में क्या चल रहा है इतना मायने नहीं रखता, पता नहीं वो प्रसन्नता कहाँ से रहती है, डीटी वर्शिप से, गुरु के संग से, साहित्य के अध्ययन से, उसके अंदर वो जो सादरानंद विशेष आत्मा का झलक रहता है। हालांकि ये भाव भक्ति का लक्षण है, लेकिन शुरू में भी साधना भक्ति करने पर जिन लोगों के अंदर साधनानंद विशेष आत्मा, उनका Association करने पर उसके कुछ ग्लिम्स उसके पास हमेशा रहते। कुछ ठीक नहीं चलता होता भक्तों के जीवन में, लेकिन वो प्रसन्न रहते हैं। चाहे विधि राखे राम ताही विधि रहिए, सीताराम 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 कही। तो that is the mood here जो एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मध्यम अधिकारी धीरे धीरे कल्टिवेट करने लगता है, है ना। तो एग्जाम्पल से महाप्रभु ये शो करना चाहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, एग्जॉल्टेड डिवोशनल सर्विस बनना, सर्वेंट बनना चाहिए, है ना। जब हम एग्जॉल्टेड बनते हैं तो हम सिंसियर अपने आप हो जाते हैं।
या आवेश डेवलप करना है भगवान। इसका ये मतलब नहीं कि हम अपराध करते चले, कभी हम केयर ना करें, ऐसा नहीं होता है। जब वो आवेश होता है तो हमें कुछ दिखाई नहीं देता। जब सात दिन तक परीक्षित महाराज कथा सुन रहे हैं, उनको भूख प्यास नहीं लग रही है, आप सोच के देखिए उनका आवेश क्या हो, है ना। तो इस तरह से हमें चैंटिंग करनी चाहिए, इस तरह से दृढ़ता से हमें अपने जो भक्ति के नियम है, साधन भक्त के रूप में हमें पालन करना चाहिए धीरे धीरे, तब हम आगे के अवस्थाओं में जाएंगे। अनर्थ निवृत्ति, निष्ठा, रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम की तरफ बढ़ेंगे। हम्म। तो मध्यम अधिकारी ऐसा करता है। Once a great devotee, Pundarik Vidyanidhi का भी है ना, Jagannath himself, when Pundarik Vidyanidhi felt some hatred for a simple pujari who committed a slight discre- uh, discrepancy in dressing the Lord Jagannath, Lord Jagannath and Lord Balram both appeared to Pundarik Vidyanidhi in a dream and a smile began to slap him until his cheek was swollen, <laughs> warning him not to offensive to as a Vaishnava. ये बहुत सुंदर कथा है, आप लोगों को पता होगा कि पुंडरीक विद्यानिधि जो थे वो भगवान के भक्त थे और थोड़ा पर्टिकुलर रहते कि डीटी वर्शिप ऐसी ही होनी चाहिए, ये चीज ऐसे ही होनी चाहिए। तो भगवान को जैसे कि माड़ी लगे हुए वस्त्र नहीं चढ़ाते, है ना। तो एक devotee थे, उन्होंने ले आए माड़ी लगा के कि बढ़िया बढ़िया रहेगी माड़ी, कड़कदार रहेगी, भगवान पहनेंगे, ऐसा सोच के वो लेके आए थे, बड़े भाव में थे। तो जब वो भगवान को ऑफर किए तो पुंडरीक विद्यानिधि मतलब तुमने माड़ी लगी हुई ड्रेस भगवान को चढ़ा दी, ऐसे कैसे डीटी इसको तो सुंदर ड्रेस चढ़ती है, ये सब तुमने क्या। तो जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा उनके ड्रीम में उत्पन्न हुए और कहे कि मतलब वो मेरा भक्त था, वो मेरे लिए कुछ लेके आया था, मतलब तुम ज्यादा चौधरी बनते हो। और उसको फिर क्या किया, <laughs> बलराम जी ने खूब पिटाई की, दो तीन झापड़ धड़ा धड़ा लगा दिया और बेचारे का जो गाल था वो सूज गया। जब सुबह उठे तो देखे तो उनका गाल जो है वो सूजा हुआ था, and he was very happy and वो बहुत एक्सटेसी में थे। लोग कह रहे इनको झापड़ पड़ा ये एक्सटेसी में है। <laughs> ऐसा हो सकता है, हो सकता है ना, क्योंकि किसने मारा था? भगवान ने मारा ना, है ना। तो भक्तों को डांट बहुत प्रिय होती है। हमेशा srila prabhupada के बहुत से डिसाइपल है, जैसे, अ, श्रुत कीर्ति प्रभु एक बार शेयर कर रहे थे कि वो, अम, srila prabhupada जो थे वो उनको फैनिंग के लिए उनको रखा था, है ना। तो उनका जो, अ, अ, मन था वो इधर उधर जो डिवोटीज में लगा हुआ था, वो ठीक से फैनिंग नहीं कर रहे, तो सारी मक्खियां जो है उनकी तरफ आ रही थी, prabhupada की तरफ। ऐसे ऐसे करते ना, फैनिंग करते थे srila prabhupada जब बैठते थे तो ऐसे ऐसे करते थे, चवर डुलाते थे ताकि जो है मक्खियां ना आए। तो उनका ध्यान जो था वो जो नए नए भक्तों पर लगा था, सारे भक्त मतलब एक होता है ना अप्रिशिएट करते हैं, prabhupada डिसाइपल, prabhupada डिसाइपल, <laughs> prabhupada. तो वो prabhupada की फैनिंग ठीक से नहीं कर रहे थे क्योंकि थोड़ा सा प्राउड आ गया था, और फैनिंग करते ऐसे ऐसे देख रहा था, फैन कहीं और हो रहा था। तो मक्खियां prabhupada को लग रही थी, prabhupada lecture में उनको बाधा हो रही थी। तो फिर prabhupada ने क्या किया, अपना मोजा निकाला और श्रुतकीर्ति के मुंह, मुंह पर मारा।
तो अब वो चले गए। अनुशील prabhupada जब चले गए तो फिर श्रुत कीर्ति टेक एज ऑफेंस, ओ ये कितनी बड़ी बात हो गई, सबके सामने srila prabhupada ने <laughs> अपना मोजा मेरे ऊपर फेंक के मारा <laughs> और ये किया वो किया। तो सब उनको यही कह रहे थे, Shrutakirti you are so fortunate so that Srila Prabhupada सबके <laughs> आपको कुछ पनिशमेंट दिया। तो श्रुतकीर्ति कहते मुझे उस समय लग रहा था हाँ तुम्हें मिला होता तो पता चलता। <laughs> लेकिन prabhupada वो कह रहे थे उस दिन बैठ के और बहुत रो रहे थे और कह रहे थे मैं चाहता हूँ कि फिर से मेरे मिस्टेक्स पर आप मुझे एक अपना डंडा निकाल के मुझे पीटिए, मैं चाहता हूँ कि आप मुझे ऐसा ट्रीट कीजिए prabhupada. तो मतलब उस समय हो सकता है कि हमें रियलाइज ना हो, लेकिन अगर कोई भाग जो सीनियर होते हैं या गुरुजन होते हैं जब हमें डांटते हैं, इसका मतलब वो आपसे कितना कंसर्न शो करते हैं, इसलिए वो आपके लिए गुस्सा करते हैं। This is the one way of love. जैसे कि बहुत से लोग क्रिटिसाइज करते हैं चाइल्ड अपब्रिंगिंग की इंडिया में और विदेशों में, है ना। लोग कहते हैं कि अगर इंडिया में अगर बच्चा ज्यादा नहीं सुनता तो माँ झाड़ू निकाल के उसको धड़ाधड़ देने लगती है, फिर सही हो जाता है वो, है ना। लेकिन इस बात को लोग नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। तो आज जो बच्चे बिगड़े हुए हैं ना वो इसीलिए है क्योंकि वो बाद बचपन में झापड़ नहीं खाए। समझ में आया? आज के जो बच्चे जो बिगड़े हुए ना बहुत सेंटिमेंटल टाइप के, हम ऐसा ही करेंगे, सुनते नहीं है, क्योंकि झापड़ नहीं खाए ना इसीलिए वो ऐसे ही है। एक दो झापड़ खाए होते तो सुधरे होते। हाँ, तो ये बहुत बहुत बड़ी बात होती है कि माँ बाप जब प्रताड़ित करते हैं तो वो ये कंसर्न रहता है कि मेरा बेटा जो है बिगड़ ना जाए, सारी चीजें अगर मिली तो भी उसके अंदर एक रहे कि वो किसी के अंडर में है। ये बहुत खूबसूरत वात्सल्य रस का ये प्रदर्शन है जो लोग ये सब चीजें नहीं समझते। तो Pundarik Vidyanidhi was very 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 happy कि, और <laughs> उनको बलराम ने कहा आगे से ऐसा मत करना, अपने आप को बहुत ज्यादा भक्त मत समझा करो, बाकी भी भक्त हैं। तो ये सब चीज हमें भी देखना चाहिए कि अलग अलग मूड है, जिसको srila prabhupada जो है समझाते हैं कि हमें एंजॉय करना चाहिए। तो मध्यम अधिकारी जो है ये समझता है कि ये मेरा वे है भक्ति करने का, लेकिन औरों का भी रस है, लेकिन बस वो रस जो है डिटीरियोरेटेड ना हो, परंपरा में जो भगवान बता रहे हैं उससे डिटीरियोरेटेड ना हो, उन शिक्षाओं से डिटीरियोरेटेड ना हो, अगर उसमें है तो उसके रस को ही वो वर्धन करके कृष्ण प्रेम प्रदान करता है। This is the twenty six qualities है, तो उसमें ये वर्णन है और कितना सुंदर देखिए इलेबोरेशन है इन सब चीजों के बारे में। Yes, next.
उसके बाद when a devotee wrote a Prabhupada praising his own god brother, Prabhupada replied, this is actually devotee business to appreciate the value of the other devotee. No one should criticize any devotee. Everyone is in engaged in the service of the Lord, everyone with the one's capacity, and Krishna want to see how much one is sincere is rendering him service. Materially, we may think that the someone's service is great, that someone is less, but that is our material vision. जो मैंने अभी बताया ना कि हम सोच सकते हैं कि हाँ मेरा जो तरीका है यही एक तरीका है, my way is highway. <laughs> Guru Maharaj हमेशा बोलते हैं माई वे इज हाईवे। नहीं, औरों का भी तरीका हो सकता है जिससे वो भगवत भक्ति करते हैं। तो we have to respect each and every one. ऐसा नहीं कि केवल हम ही भगवान की भक्ति कर रहे हैं। तो ये सब विजन होना चाहिए, बहुत जरूरी है। तो मध्यम अधिकारी को ये विजन रहता है, इसलिए क्या करता है कि वो कलयुग दोष निधे राजन ये नहीं देखता, अस्थि एक महान गुण जो भगवान की भक्ति उसके अंदर है, स्पार्क है, उसको इनहेंस करना शुरू करता है। धीरे धीरे जब वो भगवत भक्ति में स्टे होता है तो ऑटोमेटिकली उसकी जो बाकी नेगेटिव चीजें हैं वो सप्रेस आउट हो जाती है ना। इसलिए जैसे कई क्लासेस में बताया गया कि अगर हमें, क्या हमें लोगों की मदद नहीं करनी चाहिए, दान पुण्य नहीं करना चाहिए, करना चाहिए, लेकिन अगर हम किसी भी जीव को कृष्ण भावना भावित दे देते हैं तो वो उसकी एक्चुअल सर्विस हो जाती है। समझ में आया? उसका सारा मूल जो जड़ है वो ठीक हो जाता है अगर हम किसी को कृष्ण भावनामृत दे देते हैं तो। On the spiritual platform there is no difference between the service rendered by the calf of Krishna and the service rendered by the Radharani and her associate to the Krishna. समझ में आ रहा है? एक बछड़े की सेवा करे या राधा रानी की सेवा करे, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। गुरु महाराज हमेशा बताते हैं कि हम ऑल्टर में आरती कर रहे हैं या टॉयलेट, टॉयलेट क्लीन, क्लीन कर रहे हैं डिवोटीज का, both are equal. Krishna is so kind and liberal that he accept everyone service when it is sincerely offered. This is the technique. क्यों? क्योंकि हम किसकी सेवा कर रहे हैं? हम कृष्ण की सेवा कर रहे हैं, जिनके अंदर क्षमता है कि वो सभी के साथ रेसिप्रोकेट कर सकते हैं। लेकिन भौतिक जगत में हमें आदत क्या है? नो वैकेंसी की, <laughs> लिमिटेड वैकेंसी की, है ना, कि पचास सीटें हैं, दस हजार लोग उसको वो करते हैं, एग्जाम देने देते हैं। तुमको पता था कि पचास लोग खाली मिलेंगे, ऐसा ऐसा हमारी आदत। ठीक है, नहीं, भगवान के साथ ऐसा नहीं है, भगवान हर किसी के साथ रेसिप्रोकेट कर सकते हैं। तो दैट इज द डिफरेंस डीलिंग। तो मध्यम अधिकारी ये सब जानता है, इसलिए अपना भी भक्ति करता है, डीटीज की भी भक्ति करता है और औरों के भी भक्ति को इनहेंस करता है।
But the Vaishnava scholar have analyzed that there are different category of devotee and different attitude of general behavior to be followed in devotional interaction. लेकिन भक्तों ने, वैष्णव ने, जितने भी हमारे स्कॉलर हैं, श्रीपाद रूप गोस्वामी की बहुत सुंदर फोटो है, आप देख सकते हैं। श्रीपाद रूप गोस्वामी की जय, राधा दामोदर मंदिर की जय। महावह Shree Chaitanya मनोभीष्टम स्थापितम येन भूतले स्वयं रूप कदामिम ददाति सपदान्तिकम्। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, राम हरे राम राम। श्रीपाद रूप गोस्वामी जो है वो वर्स नंबर फाइव में क्या बोलते हैं कि one should mentally honour any devotee who chant the holy name of the Lord. Thus it described in brief that Kanishka Adhikari और बिगिनिंग डिवोटीज, ठीक है ना। तो मध्यम अधिकारी जो होता है वो सभी कम कम से कम देखिए हमारे दुश्मन भी है तब भी मेंटल हमको उसको हरे कृष्णा बोलना चाहिए। समझ में आ रहा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा डिस्प्यूट है किसी के साथ, ठीक है हम डिस्टेंस मेंटेन करें, लेकिन हरे कृष्णा जरूर बोलना चाहिए, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो मध्यम अधिकारी जो है समदृष्टि होता है, फॉरगिवनेस होती है उसके अंदर, लेकिन कनिष्ठ अधिकारी के अंदर नहीं होता। वो याद रखता है कि इसके कारण <laughs> जन्मों तक याद रख, सात जन्म तक पुश्ते उसकी लड़ाई करती हैं, मेरे साथ ये हुआ था। <laughs> है ना, कहीं भी वो आगे नहीं बढ़ पाता। ठीक है। The Kanishka Adhikari has a disqualification of not properly respect advanced devotee and not perceiving Lord within the heart of all others. यही प्रॉब्लम होती है कनिष्क के अंदर। वो क्या देखता है, केवल विग्रह में ही भगवान को देखता है, लेकिन बाकी <laughs> बाकियों में भगवान को उसको दिखाई नहीं देते हैं, है ना। Yet even the Kanishka Adhikari is greater than all the non-devotees who are classified as the karmis or yogis of Jnani, because he is a devotee of Supreme Personality of Godhead. The Kanishka Adhikari, the first class transcendentalist, is rare, wonderful in this world. The Kanishka Adhikari sometimes called a material devotee also, because he has a tendency to interested in material benefits. यही दिक्कत है। तो कनिष्ठ अधिकारी होता है मटेरियल लोगों से ऊपर होता है, लेकिन उसकी कुछ आदतें ऐसी होती है उसको भौतिक भक्त या प्राकृत भक्त कहा जाता है, क्योंकि वो भगवान से कोई ना कुछ हेतु के लिए सेवा करता है, या सभी में भगवान को नहीं देख पाता, या फिलोसफी के ब्रॉडर एस्पेक्ट को नहीं समझ पाता, वो लिटरली लेके चलता है, इसलिए लड़ाई होती है। इंग्लिश में बोलते हैं कनिष्ठ अधिकारी को न्यू फाइट, <laughs> इसलिए वो हमेशा फाइट करता रहता है, लड़ता रहता है, है ना। तो जब जैसे जैसे उसकी प्रगति होती है वैसे वैसे वो टेंडेंसी कम होती है। So devotee must strive to progress to become a second class, at least वो मध्यम अधिकारी हम बने। यस, Srila Prabhupada wrote, the Madhyamadikari has received spiritual initiation from the spiritual master and has been fully engaged by him in the transactional loving service of the Lord. तो मध्यम अधिकारी जो है वो दीक्षा लेता है, स्पिरिचुअल मास्टर रहता है और दिन भर भगवान की भक्ति में लगा रहता है। लेकिन उत्तम अधिकारी जो होते हैं सबसे ग्रेट पोजीशन पर होते हैं। One out of many such Vaishnava, one may be found to be very sincerely engaged in the service of the Lord and strictly follow the all regulative principle, chanting the prescribed round of the japa beads, and always think how to expand Krishna consciousness movement. ये है उत्तम अधिकारी। कैसे कृष्ण भावनामृत का बार ज्यादा से ज्यादा प्रसार किया जाए, कैसे बड़े से बड़े स्केल पर लोग को भक्त बनाया जाए। Such a Vaishnava should be accepted as the Uttam Adhikari and his association should always be sure. तो भ-, ऐसे उत्तम अधिकारी को सबकी जो है वो, उम, सबको उसकी शरणागति लेनी चाहिए, उसका संग करना चाहिए, उससे सीखना चाहिए। कनिष्ठ अधिकारी को भी उत्तम अधिकारी से सीखना चाहिए, सबको सीखना चाहिए। ठीक है। रूप गोस्वामी ने क्या कहा है, one should mentally honour the beginners. सबसे पहले क्या करना है हमें, मन से अपने आप को देखिए, मन का पहले बगीचा अच्छा सुंदर, सुंदर बनाइए। भगवान मन को देखते हैं ना, मन मना भव मत भक्तो, है ना, भगवान बोलते हैं ना, या क्या करो, अम, अपने मन और बुद्धि मुझे दे दो। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सोर्स से शरीर का काम होता है, ये मेन सोर्स है। इसलिए हमें मन से एटलीस्ट अपने आप को ये तैयार करना चाहिए कि हम सबका ऑनर करें। और one should offer humble obeisances to the madhyam adhikari. One should associate with the faithfully service the pure devotee who is advanced in undeviated devotional service and those heart is completely devoid of the propensity of criticizing others. जो फेथफुल डिवोटीज के साथ रहना चाहिए, जो कि क्रिटिसिज्म, निंदा नहीं करते हैं, है ना, और उनका जो भक्ति होती है वो निष्ठा पूर्वक भक्ति होती है, है ना। तो ये रूप गोस्वामी हमें समझाते हैं कि इस तरह से हमें behavior रखना चाहिए। Although we should honor all devotee, but there are clear guidance of dealing with the different class of devotee. ये हमेशा ध्यान रखिए, हमें सबके साथ एक ही डीलिंग नहीं करनी चाहिए। हाँ, ये गलतियां हम भी करते हैं, है ना। नहीं, जो छोटा है उसके साथ अलग बात करनी चाहिए, जो मध्यम अधिकारी है उनके साथ अलग बात करनी चाहिए, और जो उत्तम अधिकारी है उनके साथ अलग बात करनी चाहिए। तो हमेशा हमें, उम, एडवांस devotee के साथ ये सोचना चाहिए कि हम कैसे सेवा करें, उनसे कैसे सीख सकते हैं, और अपने जो, अ, समान लोग हैं उनके साथ फ्रेंडशिप रखें, और अपने से जो छोटे लोग हैं, अपने से जो उम्र में कम है, जिनकी, जिनकी अबोधता है, उन लोग को हमें गाइडेंस देना चाहिए। इस तरह से हमें रखना चाहिए। Thank you so much. Srila Prabhupada की जय।